हाई कैसे आप लोग उमीद करता हूँ अच्छे होगे मैं अच्छा नहीं हूँ मेरी तब्यत थोड़ी नसाज है और यह चीज़ आपको मेरे आवाज से भी पता चल रहा होगा और पिछले कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल रहा हूँ उसकी वज़ा भी यही है तो इस वीडियो में आप से कुछ बातें करने आया हूँ कुछ अपनी बातें बताने आया हूँ और मुझे कुछ help की जरूरत है पैसो की नहीं आपके साथ की जरूरत है सो इस वीडियो को लाश्ट तक देखना और चैनल पर बने रहना अगर आप एक मेरे रिगुलर सब्सक्राइ होना तो आपने नोटिस किया होगा कि पिछले मैंने जो है न ऑक्टूबर में मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड किये और उन वीडियो में मुझे आप लोग का बहुत सारा प्यार मिला और इसी वज़े से मैंने डिसाइड किया कि जब इतने जादे लोग मेरी वीडियो जो को पसंद कर रहे हैं ।च canvas करने का तरीका अच्छा लग रहा है और मैं जिस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। जिस तरीके से वीडियो द्यारी है। जिस तरीके से समझा रहा हूँ, वो कहीं न कहीं लोगों को बहुत ज़दा अच्छा लग रहा है, तो मैंने सोचा कि चलो इसको थोड़ा एक स्टेप आगे ले जाया जाए, और इसी वज़े से मैंने एक Mac Mini खरीद लिया है, थोड़ा अच्छा परफूमेंस के लिए, और एक एडिटर भी रखने वाला हूँ, तो आप लोगों में से कोई अगर एडिटिंग अगर जानता हो, तो इसलिए मैंने आइफोन 15 प्रो और कर दिया है, और सिर्फ वीडियो के लिए ही नहीं, क्योंकि बहुत जादा हाइप मचा हुआ था आइफोन 15 प्रो का, और मैंने लोग लडाई कर रहे हैं, इस्टोर के सेल्समेन से लडाई कर रहे हैं, इंडिया में, दुबै में, और भी अलग अलग जगा पर, तो मैं सोचा चलो इसको भी खड़ा जाए, और इस पर भी बात किया जाए कि क्या ऐसी अलग चीज है आइफोन 14 प्रो या फिर आइफोन 13 से कि लोग इस पर इतने जादे पागल हो रहे हैं, और मैंने कुछ यूटिबर्स की वीडियो भी देखें, जिसमें वोग बहुत ज़दा एक्साइटेड थे, तो इसलिए भी सोचा कि चलो, खरीद कर देखते हैं कि क्या एक्साइटमेंट है, और वैसे भी मैंने इस चैनल स्मार्टफोन 3-4 साल यूज नहीं करते हैं, एक साल, दो साल उज करते हैं, और फिर बेच कर दूसरे नये स्मार्टफोन खरी लेते हैं, तो अच्छा रहता है कि पुराना ही स्मार्टफोन कहणी लें, इसलिए मैं पुराने स्मार्टफोन ज्हा तर 二 dawn कि कोई कंपनी का प्रेशर ना हो कोई इंबार्गो ना हो ताकि मैं अच्छी तरीके से अपनी उपीनियन रख पाऊं उसकी अच्छाईयां उसकी बुराईयां सारी जैसी है वैसी मैं आपके साथ सेयर कर सकूँ और कुछ लोग पूछते हैं कि भाई आप इतने सारे स्मार्टफ और उसी सेविंग का मैं यूज करता हूँ और अभी तो मॉनिटाइज भी है चैनल तो कुछ अर्णिंग भी हो जाती है और कुछ स्पॉंसर से भी करता हूँ मैं मतलब इंटिग्रेटेड स्पॉंसर सिप अगर आपने देखा होगा मेरे वीडियो को तो वीडियो के बीच म मतलब 15 से 20 सेकंड या 30 सेकंड की एक आड रहती है तो उससे भी कुछ अर्णिंग हो जाती है बढ़ा मैं कोई इलिगल आप वगरा पर मोट नहीं करता हूँ या फिर गलत चीजें पर मोट नहीं करता हूँ गलत चीजें आपको इंस्टॉल या डाउनलोड करने के लिए नह आठक 우리는 1फोनी फिर उटे जा सकते हैं सो मैंने बता हैं को कि मेरे कुछ सेवंग्स जिससे मैं खरिडता हूँ और फिर उनको बेचता ही और फिर उससे खरिद्ता हो मतलब यही प्रॉसेस चलता रहता है थोड़े बहुत घाटा होते हैं बड़ कोई बात नहीं यहीं इतना त रिदने की experience को बहतर बना सकूँ एक और बात मेरे कुछ पुराने सब्सक्राइबर हैं जो regularly मेरी वीडियो को देखते हैं मेरी वीडियो में अगर कुछ गलती रहती है तो नहीं निकालते हैं और मुझे सुधारते हैं और मुझे ये चीज बहुत अच्छा लगता है और कुछ लोग ये भी कॉमेंट करते हैं कि भाई मुझे भूल तो नहीं जाओगे आगे चलकर तो देखो यार मैं आप लोगों को कभी नहीं भूलूँगा जो मेरे ओल सब्सक्राइबर है जो हमेसा मेरी वीडियो में कॉमेंट करते रहते हैं मेरी वीडियो को लाइक करते हैं वीड झाल झाल